दोस्तों मैं श्रमसुल आरफी नो आप देखने चलेंग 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 आज हम बात कर रहे हैं कोरा के तब से आउगनाईज के जानवले कोरा पोगामिंग चैलेंग 2021 के बारे में अगर आपकी एज 18 यह से ज्यादा है या 18 यह भी है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं आपको पोगामिंग लैंग्वेज C, C++, Python, J5 में से कोई भी आती हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करने के बेनिफिट्स क्या होंगे आपको यहाँ पर बहुत सारे प्राइज़स मिल सकते हैं 2000 डॉलर, 1000 डॉलर या इस तरीके के कई प्राइज़स हैं जो आपको अभी मैं वेबसाइट पर ले जा करके दिखाऊंगा कि किस तरह से आप वहाँ पर प्राइस जी सकते हैं यह चैलेंग्ज दो अलग अलग दिरों पर होने वाला है फरवरी की दो डेट्स मिलेंगी आपको उन डेट्स पर होने वाला है और इसकी लास डेट फाइ करें और दोस्तों में शेर करें डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करने के बाद आप कोरा पोगामिंग चैलेंज के पेज़ पर आ जाएंगे यहां पर आपको दिख रहा होगा कि यह सिक्थ फरवरी और दो डेट्स पर ऑगनाईज होने वाला है जिसमें दो और algorithm related problems होने वाली है आप चाहें तो इसमें एक division या दोनों division के लिए ही applicable हो सकते हैं दोनों डेट्स अलग-अलग हैं 6 और 7 दोनों दिन यह 4-4 घंटे का contest होने वाला है और जो भी इसमें winners होंगे उनको अलग-अलग prizes मिलेंगे means prizes के लिए जिदिया हुआ है यहां पर कि जो 200 US dollar का price भी मिलने वाला है और इसके बाद जो top 50 places के होंगे उनको quora के तरफ से T-shirts भी मिलेंगी और इसके अलावा जो लोग इसको अच्छे से perform करेंगे उनको quora की तरफ से job offer भी मिल सकता है और जो इसके rules हैं वो rules यह हैं कि आप दोनों में apply कर सकते हैं दोनों के लिए applicable हो स solution देना है ना कि आपको कहीं से किसी URL से कुछ copy करके paste करना अगर ऐसा आप करते हैं तो आप डिस qualify माने जाएंगे और अगर ज्यादा जानकारी चाहिए इसके बारे में तो आप यहां पर फुल contest rules है इस पर click करेंगे इस पर click करते ही आपके सामने पूरा page आ जाएगा और यह की लिए यहां पर लिखा हुआ है कि at least आप 18 years के होने चाहिए आपकी age 18 years की होनी चाहिए तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं इसके अलावा जो eligibility criteria है वो क्या है कि अगर किसी को क्या आए तो वह इसमें अप्लाई कर सकता है इस submitted answer must be written in C++, C, Java, Python इन में से अगर कुछ भ वापस आते हैं और जाते हैं आप पर registration प्रोसेस पर जहां पर हमने पहले registration का पेज हम लोग देख रहे थे registration पेज में आप देख सकते हैं यहां पर हमें जो जो चीज़ें फिल करनी है आपको location फिल करनी है city school college graduation year LinkedIn profile means LinkedIn profile होना जरूरी अगर आपका LinkedIn profile नहीं बना है तो आपको resume यहां पर attach करना है कोई file आप यहां से choose कर सकते हैं और इस पर click करना है और उसके बाद register पर click कर देना है registration हो जाने के बाद आपको इस तरी के मैसेज आ जाएगा जिसमें लिखा हुआ है thank you for registering you are all set you will receive an email with more details closer to the start of the challenge please check the email associated with your core account means जो भी आपका account course attach हो जो भी आपने mail दिया हो उसको आप चेक कर लिजिए वहां पर आपको mail आएगा और जब भी आपका exam होगा उसी पर पूरी detail आपको मिल जाएगी दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और अगर पहले बार चैनल पर आएए तो नीचे लाल बटन दबा करके चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि आपको हमारे latest वीडियो मिल सकें सबसे पहले